तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे ही होंगे। स्वागत है आपका Kilo Fitness चैनल में, जहां हम करते हैं सिर्फ काम की बात, नो फालतू बात। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में प्रॉमिस किया था कि मेरे इस वीडियो का टॉपिक होगा वो Healthy foods जो हमें नहीं khareedne चाहिए। जब भी हम मार्केट में जाते हैं, बहुत सारे फूड products ऐसे होते हैं जिनके ऊपर कुछ इंप्रेसिव वर्ड्स लिखे होते हैं और उनको देखकर हम बहुत खुश हो जाते हैं, जैसे कि fat free, sugar free, hundred percent pure, natural, gluten free. आज की वीडियो में मैं इन सारे products की सच्चाई आपके सामने लेकर आऊंगा और बताऊंगा कि मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज वाले कैसे हमारी सेहत के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। तो सबसे पहला प्रोडक्ट है fat free. आमतौर पे हम fat free product को इसलिए खरीद लेते हैं कि हमें अपना weight loss करना है तो हमें उससे फ़ायदा मिलेगा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि fat free product में फैट का रिप्लेसमेंट क्या है? कभी-कभी fat free product का टेस्ट बढ़ाने के लिए उसमें और इंग्रेडिएंट्स को ऐड कर दिया जाता है, जैसे कि सॉल्ट, शुगर, थिकनर्स और मैदा। और अब तक अगर आप मेरे वीडियोस देख रहे होंगे तो ये तो आपको पता ही है कि इन सब की जो कैलोरीज हैं वो फैट से भी ज़्यादा होती हैं। तो मतलब fat free product जब आप उसके पीछे इंग्रेडिएंट्स पे देखेंगे तो उसमें फैट तो ज़ीरो नज़र आएगा, लेकिन अगर आप ध्यान से देखें तो उसमें शुगर, कार्बोहाइड्रेट और ये सारी चीज़ें जो हैं वो बहुत ज़्यादा आएंगी, जिसका हमें कोई भी फ़ायदा नहीं है। तो कौन-कौन से fat free products हमें नहीं khareedne हैं? Fat free cookies, fat free frozen yogurt, fat free salad dressing, fat free coffee drinks, fat free breakfast cereals. और मैं तो यही कहूँगा कि प्रोसेस्ड फूड के जितने भी ये पैकेट हैं उनको आप मत ही खरीदें तो बहुत अच्छा होगा। आगे हम बात करते हैं Sugar free products की। हमारे साथ पता प्रॉब्लम क्या है, हम चाय तो पियेंगे Sugar free, लेकिन साथ में लेंगे Digestive biscuit. तो Digestive biscuit में क्या है, या Sugar free biscuit लेते हैं तो Sugar free biscuit हम ले रहे हैं और चाय ले रहे हैं विदाउट शुगर, तो हम डायरेक्ट शुगर तो नहीं खा रहे हैं, लेकिन जो biscuits है वो मैदा से बने हैं, जो कि हमारी बॉडी में अल्टीमेटली ग्लूकोज में कन्वर्ट होती हैं। इसलिए अगर कोई भी diabetic patient sugar free biscuits या Sugar free मिठाई या Sugar free ice cream खा रहा है तो डायरेक्टली शुगर तो नहीं खा रहे हो, लेकिन हमारी बॉडी में वो जो भी प्रोडक्ट है अंदर जाके शुगर में ही कन्वर्ट हो रहा है, तो प्लीज़ बी केयरफुल। अब बात कर लेते हैं Sugar free drinks की, जैसे कि डाइट कोक। अगर आप डाइट कोक के पीछे देखें तो डाइट कोक में शुगर के बदले क्या होता है, एक आर्टिफिशियल स्वीटनर जिसका नाम है एस्पार्टेम। तो ये जो एस्पार्टेम है ये आर्टिफिशियल स्वीटनर है, इसमें कैलोरी तो जीरो है, लेकिन जब ये हमारी बॉडी में जाता है तो हमारी बॉडी एनर्जी के लिए क्रेव करने लगती है और बाद में हम और भी ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स या और ज़्यादा खाना खाते हैं। रिसर्चर्स कहते हैं कि शुगर चाहे नेचुरल हो चाहे आर्टिफिशियल, वो हमारी भूख बढ़ाती है। तो जिस टाइम हम एस्पार्टेम वाला जो ड्रिंक है, जो डाइट कोक है या डाइट पेप्सी है, वो जो हम खा रहे हैं, जो जब पी रहे हैं, कैलोरीज तो हमें ज़ीरो मिल रही है, ये सही बात है, लेकिन उसके बाद जो हमें भूख लगती है उससे हम और भी एक्सेस कैलोरीज ले लेते हैं। और स्टडीज तो ये भी कहती हैं कि आर्टिफिशियल स्वीटनर्स कार्सिजेनिक होते हैं, यानी कि इनसे कैंसर भी हो सकता है। अगला प्रोडक्ट है brown bread, whole wheat bread, multigrain bread. अब Breads के बारे में मैं अपने पिछले वीडियो में पूरे डिटेल में बता चुका हूं, इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वीडियो को बाद में जरूर देखना। बेसिकली हमारी ब्रेड चाहे कोई सी भी हो, उसमें फाइबर और वीट बहुत कम होता है और इमल्सीफायर्स और केमिकल्स बहुत ज़्यादा होते हैं। इसलिए मैं तो यही कहूँगा कि किसी भी तरीके की ब्रेड खाने से बचें। एक और प्रोडक्ट है जो हमें बहुत देखने को मिलता है या बहुत उस पर लिखा होता है ऑर्गेनिक, और हम भी ऑर्गेनिक को जैसी पढ़ते हैं हमें लगता है ऑर्गेनिक है ये अच्छा है। यार आपको पता है ऑर्गेनिक का मतलब क्या है? कोई भी ऑर्गेनिक फूड वो होता है जिसको उगाने में किसी भी केमिकल या पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल ना किया गया हो। यानी कि अगर हम कोई भी सब्जी या फ्रूट को ऑर्गेनिक बोल रहे हैं तो वो सिर्फ गोबर की खाद में या किसी नेचुरल फर्टिलाइजर से ही उसको उगाया गया होगा और उसमें कोई भी कीड़े वगैरह मारने के लिए पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल नहीं किया गया होगा। एफएसएसएआई की गाइडलाइन के मुताबिक अगर कोई प्रोडक्ट ऑर्गेनिक है तो उसके ऊपर फाइव डिजिट पीएलयू होता है, प्राइस लुकअप कोड, और वो फाइव डिजिट कोड जो है अगर वो नौ से शुरू होता है यानी कि नाइन से, और पांच डिजिट का है तो ही वो प्रोडक्ट ऑर्गेनिक है। और अगर कोई भी फ्रूट है जिसके ऊपर फोर डिजिट पीएलयू है या कोड है तो वो ऑर्गेनिक नहीं है। इसका मतलब यह है कि वो पेस्टिसाइड से ग्रो किया गया है। मैंने तो मार्केट में या किसी भी सुपरमार्केट में या कहीं पर भी फाइव डिजिट कोड वाला नाइन से शुरू होता हुआ कोई भी प्रोडक्ट नहीं देखा, और शायद आपने भी नहीं देखा होगा। हाँ, कुछ प्रोडक्ट जो इंडिया से एक्सपोर्ट किए जाते हैं उनके ऊपर ज़रूर ये फाइव डिजिट कोड जो कि नाइन से शुरू होता है वो उसका स्टिकर मिल सकता है। बाकी जिसी, जिस किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर, पैकेज फूड के ऊपर कहीं पर भी अगर ऑर्गेनिक लिखा है तो आप बिलीव कर लीजिए कि वो ऑर्गेनिक नहीं है। एक और वर्ड बड़ा अच्छा लगता है, नेचुरल। बहुत सारे पैकेट्स के ऊपर लिखा होता है नेचुरल फूड, नेचुरल फ्लेवर। क्या आपको पता है food and drug administration natural food जैसे टर्म को रेगुलेट ही नहीं करते हैं, यानी कि नियमित ही नहीं करते हैं। वो मानते ही नहीं है कि कोई इस तरीके का फूड हो भी सकता है। इसलिए अगर पैकेट पर नेचुरल लिखा हुआ है तो उसे देखते ही खरीदने मत लग जाओ। मैंने पहले भी बताया, उसके पीछे इंग्रेडिएंट्स को पढ़ो। अब आप बोलोगे यार इंग्रेडिएंट तो पढ़ने कहाँ आते हैं किसी को, तो मैं अपना अगला video how to read labels या इंग्रेडिएंट्स इसके ऊपर बनाऊंगा। इसलिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे जैसे ही ये मैं वीडियो अपलोड करूंगा। अगला एक बहुत ही फनी प्रोडक्ट है जिसे बोलते हैं डाइजेस्टिव बिस्किट। या डाइजेस्टिव बिस्किट का क्या मतलब होता है? कंपनी खुद उसके ऊपर लिख के दे रही है कि इसमें क्या-क्या है। रिफाइंड फ्लोर, मैदा, शुगर, सॉल्ट, सोडियम, फैट। खैर लेबल्स को पढ़ने की चिंता अब आप छोड़ दीजिए, क्योंकि अगले वीडियो में बिल्कुल डीपली बताऊंगा कि जो इंग्रेडिएंट्स लिखे होते हैं पीछे उनको कैसे पढ़ना है, उनका क्या मीनिंग है और उनमें कौन सा हमारे लिए healthy है और कौन सा हमारे लिए हानिकारक है। पैकेट पर तो ये भी लिखा होता है कि इसमें मिनरल्स हैं, विटामिन्स है, फाइबर है, प्रोटीन है, ये चारों चीज़ें अच्छी हैं। लेकिन ये भी तो जान लीजिए कि उसमें उसकी क्वांटिटी कितनी है। अगर कोई ब्रेड है या कोई बिस्किट है, वो ये क्लेम करता है कि मल्टीग्रेन बिस्किट है या मल्टीग्रेन प्रोडक्ट है, इसका मतलब ये हो गया कि उसमें अलग-अलग तरह के ग्रेन्स हैं, जैसे कि ज्वार, रागी, बाजरा। वो सही क्लेम कर रहा है, लेकिन उसमें वो क्वांटिटी कितनी है? वन परसेंट। अगर 100 ग्राम का प्रोडक्ट है तो एक ग्राम ज्वार, एक ग्राम बाजरा। और ये जो बिस्किट होते हैं, ये बिस्किट के ऊपर भी एक वीडियो बनाऊंगा। ये जो बिस्किट होते हैं ना, ये बिस्किट जो हैं ये बहुत ही हाईली प्रोसेस्ड केमिकल्स के थ्रू इनको प्रोसेसिंग करी जाती है। आपको क्या लगता है ये इतने दिन तक रखे रहते हैं पैकेट्स में, खराब क्यों नहीं होते? और जो आखिरी जो मेरा प्रोडक्ट है उसके बारे में तो वैसे काफ़ी लोग जागरूक हो चुके हैं, मगर फिर भी जिन्हें नहीं पता मैं उनके लिए बता देता हूं। इस प्रोडक्ट का नाम है जूस, जूसेस। मैं किसी कंपनी का नाम नहीं ले रहा, लेकिन उसके पैकेट पर ही लिखा होता है कि ये रियल है। यार जूस रियल कैसे हो सकता है जो पैकेट में है? फ्रूट के जूस को निकाल के एक एक साल तक बड़े-बड़े टैंकरों में, जो कि ऑक्सीजन डिप्लीटेड टैंकर्स होते हैं, उनमें स्टोर करके रखा जाता है और एक साल तक जो है उसका फ्लेवर उसमें निकल जाता है। तो जब जूस का फ्लेवर ही निकल जाता है तो उसमें आर्टिफिशियल फ्लेवर ऐड करा जाता है। कंपनी खुद पैकेट के पीछे लिख रही है आर्टिफिशियल फ्लेवर। तो जो हमारा पैकेट वाला जूस है वो कुछ नहीं है, पानी है, पानी में फ्लेवर डाला गया है और शुगर ऐड कर दी गई है। तो ये फ्लेवर्ड शुगर प्लस वाटर है जो जिसको ये जूस बता रहे हैं। तो ये था मेरा वीडियो, वो healthy products जो आपने नहीं खरीदने हैं उसके ऊपर। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसी तरीके के वीडियोस बनाऊं तो आप मुझे वो टॉपिक्स कमेंट्स में सजेस्ट कीजिए, मैं अगला वीडियो उसी चीज़ के ऊपर बनाऊंगा। वैसे मैं अगला वीडियो जो बना रहा हूं वो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कि वो है how to read ingredients या फिर how to read labels on the food packet. Food packet पर क्या लिखा है, कंपनी क्या लिखकर बेच रही है, वो हमें पता होना चाहिए। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। धन्यवाद।